हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम स्वर में। बात करने वाले अपना आज का वही जो सीपीएल मैच रहेगा किस किस के बीच में। एक तरफ है यहाँ से कौन सी टीम जो कि है बारबाडोस क्वालिफाई कर चुके हैं, दूसरी तरफ है सेंट लूसिया बीच में अटके हैं फिलहाल क्वालिफाई करने के लिए, जीतना ज़रूरी है। अब क्या प्रेडिक्शन रहते हैं क्या नहीं, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस। और जिन्होंने भी देखो कल का जो सीपीएल वाला मैच था, मतलब जो आज सुबह साढ़े चार बजे हुआ था, उसकी जिसने वीडियो देखी, जिसने प्रेडिक्शन अप्लाई की, ग्रैंड लीग में भी अच्छी रैंक आई, इवन स्मॉल लीग में भी विन किए होंगे। बस थोड़ी सी मेहनत सुबह साढ़े चार बजे उठने की थी और वीडियो देखने की थी। जिन्होंने दोनों काम कर लिए बढ़िया जीते, इवन स्क्रीनशॉट भी मेरे पास बोर्ड पर आए, तो मज़े आ गए मेरे को देख के भी जो विनिंग की है भाई। ग्रैंड लीग में लोगों ने हेटमायर को कैप्टन बनाया, जो बताया था मैंने कि हेटमायर बढ़िया करता है, स्पिनर सेकंड इनिंग में बढ़िया करते हैं, इवन फर्स्ट में भी अच्छा करके, बट सेकंड वाले तो और बढ़िया करके करे। तो अब यहाँ से क्या आज के लिए प्रेडिक्शन है, अगर आपने नहीं देखी तो अब आपके लिए तो नया नया होगा सब कुछ इस ग्राउंड का, तो डिस्कस करेंगे, तो आखिर तक देखना है वीडियो ताकि भाई फ़ायदा पूरा हो। और फ़ायदा ये है कि इस मैच, ये मैच भी जो है शाम को साढ़े सात बजे है, साढ़े चार बजे उठने की तो मेहनत नहीं करनी पड़ेगी भाई। कि आज के लिए प्रेडिक्शन सब कुछ करेंगे डिस्कस, ठीक है, तो ध्यान से देखते रहना और साथ साथ वीडियो पसंद है लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो, और हाँ साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना ताकि आगे आने वाले एक भी मैचेस आप मिस ना कर पाओ। Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन करना है इसके साथ ही साथ, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। बाकी चलते हैं अपने ज़रा मैच के ऊपर। भाई देखो प्रोविडेंस स्टेडियम गुयाना में होगा मुकाबला, साढ़े सात बजे रहेगी इस मैच की headline, Barbados versus Saint Lucia के बीच में, जहां जैसा मैंने अभी बताया कि बारबाडोस जो है ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुके हैं, तो उनके लिए ज़्यादा दिक्कतें हैं नहीं, बस अब उनको टॉप स्पॉट पर बनाए रहना है। और दूसरी तरफ यहाँ से रहेगी सेंट लूसिया की टीम, जिनको जीतना ज़रूरी है। बाकी इस ग्राउंड पर अब तक हो चुके हैं पैंतालीस मैचेस, उन्नीस बैटिंग फर्स्ट, पच्चीस जीते बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। देखो ऐसा है, चेज करने वाली टीम यहाँ पर विन कर जाती है, बट पहला मैच था तो कहीं ना कहीं बस सबको देखना था क्या होता है, तो वही चीज़ हुई जिसकी उम्मीद थी। एक लो स्कोरिंग मैच देखने को मिला क्योंकि इस ग्राउंड पर बैटिंग उतनी आसान होती नहीं है। आ, जो आज आ, सुबह साढ़े चार बजे वाला मैच था वही है, गुयाना ने बनाए वन थर्टी सेवन एंड उन्होंने उस टारगेट को इवन डिफेंड भी कर लिया। एक सौ सात रनों पर ही सेंट किट्स को ऑल आउट कर दिया। ग्यारह विकेट पेस के थे, छः विकेट स्पिन के थे, जो हमें कहीं ना कहीं उम्मीद भी थी क्योंकि इस ग्राउंड पर स्पिनर्स अच्छे खासे विकेट लेते हैं। नौ विकेट, सात विकेट, छः विकेट। और एक और आपको मैं ज़रा एक ट्रेंड बोल दूँ या कुछ भी बोल दो जो आज भी फॉलो हुआ दिखाता हूँ कि सेकंड इनिंग में स्पिनर बढ़िया करते हैं। देखो फर्स्ट में भी विकेट ले लेते हैं कभी कभार, नो डाउट कोई दिक्कत नहीं, आ, आज भी देखने को मिला था छः विकेट, बट उसके अलावा अगर सेकंड इनिंग की बात करें तो वहाँ स्पिनर कंसिस्टेंट देखने को मिलते हैं। पाँच विकेट, छः विकेट, छः विकेट, छः विकेट सारे आप देखो सेकंड इनिंग में आए हुए हैं, तो स्पिनर्स को इग्नोर नहीं कर सकते, स्पेशली सेकंड इनिंग के तो बिल्कुल नहीं। उसके बाद में विकेट्स तो 33 विकेट स्पिनर्स के हैं इस ग्राउंड पर, 29 विकेट पेसर्स के हैं, जिसमें स्पिनर्स का डिफरेंस आपको दिख जाएगा। पहली इनिंग में 10, सेकंड इनिंग में 23 विकेट है, पेसर्स के अपने बराबर रहते हैं विकेट्स यहाँ पर। playing 11 की बात करें सेंट लूसिया की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे Faf du Plessis and then यहाँ से साथ में जॉनसन चार्ल्स, जो कि जॉनसन चार्ल्स फिलहाल के लिए अच्छी फॉर्म में है। अगर हम इनकी पारियाँ देखें forty seven, nineteen, twenty nine, seventy four, पिछले में भी 25 बनाए थे। फाफ डु प्लेसिस बीच बीच में बोल सकते हैं कि काइंड ऑफ चल जाता है, कुछ मैचेस ऐसे में जो फाफ डु प्लेसिस के कंप्लीटली फ्लॉप रहे हैं, बट I think आज के लिए कहीं ना कहीं अच्छा कर सकते हैं क्योंकि ग्राउंड फाफ डु प्लेसिस को बड़ा पसंद है।
लिमिटेड मैचेस खेले, तीन चार ही खेले, बट रन बहुत बढ़िया बनाए डुप्लेसिस ने इस ग्राउंड पर। बाकी यहाँ से अगस्तिन ऑगस्ते है, थर्टी फाइव बनाए थे, उससे पहले चार पारियाँ ज़्यादा कुछ खास रही नहीं है, छः सत्ताईस दस और दो नोट आउट। देन बारी आती है रोस्टन चेज की। अब चूँकि पिच पर देखो स्पिन है, सामने आपको एक दो लेफ्ट हैंडर्स भी देखने को मिल जाते हैं, तो रोस्टन चेज ऑब्वियसली बॉलिंग कराएगा। पूरे चार ओवर थोड़े चांसेस कम हैं, बट हाँ आपको दो ओवर करा के दे सकते हैं। तीसरा वो कहीं ना कहीं वो सिचुएशन पर डिपेंड होता है हमेशा। आ, बाकी बैटिंग से उतना कुछ खास किया नहीं है, एक मैच को छोड़ दो तो, बट हाँ बॉलिंग यहाँ से जो है काफ़ी ठीक ठाक रही है रोस्टन चेज की, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट तो रहेगा अपनी टीम में। और जब स्पिनर्स विकेट ले रहे हो तो फिर स्पिन ऑलराउंडर तो और इम्पोर्टेंट जो है बन जाते हैं। बाकी टिम शीफर्ट है, शुरुआत के मैचेस टिम शीफर्ट के देखकर लगा था पता नहीं क्या ही उखाड़ देगा भाई सीपीएल में, और उसके बाद में चार मैचेस हो चुके हैं, तेरह तेरह ग्यारह और यहाँ से बारह का स्कोर जो है वो रहा है शीफर्ट का। आ, बाकी भानुका राजपाक्षा, राजपाक्षा ने भी शुरुआत में बढ़िया बैटिंग की थी, बट उसके बाद में एक थर्टी थ्री, उसके अलावा ज़्यादातर जो है वो सिंगल डिजिट स्कोर ही देखने को मिले हैं। और आज के लिए जो परेशान कर सकता है राजपाक्षा को हो गया, ठीक है, अगस्ते को हो गया, इनको रहेगा महीश तीक्षणा। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ से डेविड वीस है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर रहा है, बट बॉलिंग से उतना कामयाब बोल सकते हैं कि अभी तक रहा नहीं है, एक विकेट, उसके बाद में एक मैच में बॉलिंग नहीं की थी, फिर एक विकेट और फिर यहाँ से जीरो। बैटिंग से बीच बीच में सही किया, फोर्टी थ्री थर्टी फोर का स्कोर इनका है। आ, उसके बाद में यहाँ से सेड्रिक डस्काटे, अब डस्काटे ऐसा है, बैटिंग डस्काटे पहले कर रहा था नंबर तीन पर, अब सीधा डिमोट होकर इसको पहुँचा दिया इतने नीचे। और बाकी डस्काटे की बॉलिंग का भरोसा ज़्यादा आप कर नहीं सकते कि भाई कब ये बॉलिंग कर जाए कब ना करे, हालांकि फ़िलहाल के लिए कंसिस्टेंट है बट ओवर कट सकते हैं, ये ध्यान रखना डस्काटे के, ठीक है। तो जीएल वगैरह मिनी जीएल के लिए आप कर सकते हो ट्राई, एसएल के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। अल्जारी जोसेफ पिछले दो मैच में तीन विकेट है, खैरी पियरे लगातार फ्लॉप था दो मैचेस, बट अभी वापसी हुई तो सीधे तीन विकेट निकाले एंड डेफिनेटली इंपॉर्टेंट रहेगा इस स्पिन ट्रैक पर। और उसके बाद में है नूर अहमद, फिर नूर अहमद को तो मिस ही नहीं कर सकते, नूर अहमद का सिर्फ एक मैच ख़राब है, अदरवाइज तीन विकेट तीन विकेट दो विकेट देन जीरो, और फिर वापस से यहाँ से जो है दो विकेट नूर अहमद के रहे। तो नूर अहमद तो मिस करने लायक ऑप्शन है नहीं, इवन मिनी जीएल जीएल में कैप्टन बनाने लायक वो ऑप्शन बनता है। नूर अहमद हो गया, अल्जारी जोसेफ हो गया, उसके बाद में यहाँ से क्या बोलते हैं रोस्टन चेज है, फाफ डु प्लेसिस है, जॉनसन चार्ल्स है, ये कुछ खिलाड़ी है जो सेंट लूसिया की तरफ से आप पिक कर सकते हो। अब इधर से देखो बॉलिंग पूरी पूरी कौन कराएगा, नूर अहमद हो गया, खैरी पियर हो गया, अल्जारी जोसेफ हो गया, ये तीन बॉलर हैं जो आपको पूरी बॉलिंग कराते हुए नजर आ सकते हैं, मतलब कि बारह ओवर। उसके बाद के जो ओवर है वो डेविड वीस है, रोस्टन चेज यहाँ से बन जाता है, डस्काटे बन जाता है, ये तीन बॉलर हो सकता है आपको थोड़ा एक एक दो दो ओवर जो है वो कराते हुए दिख जाए, मेनली दो दो ओवर आपको हो सकता है कराते हुए दिखे। नेक्स्ट अगर बात करें जैसे कि बेंच में तो मैथ्यू फोर्डे इनके पास में है, जिन्होंने भाई ज़्यादा कुछ खास इस बार जो है करके दिखाया नहीं है, विकेट उनको ज़्यादा मिली नहीं है एक मैच को छोड़ के। कैरीम कैम्पबेल भी एक मैच बॉलिंग की थी, एक विकेट है। बाकी एरन जोन्स को खिलाया था, बैटिंग नहीं आई, बॉलिंग नहीं आई, बाहर कर दिया।
मतलब देखा जाए तो कुछ किया नहीं। मिकल गोवी और उसके बाद मैकेनिक क्लार्क एंड then यहाँ से जेरेमिया है। अब चांसेस कम रहेंगे इस मैच में आ, किसी भी रिप्लेसमेंट के, जहाँ तक मेरे को लगता है, क्योंकि देखो पिच पर स्पिन है तो खैरी पेरे की जगह पर मैथ्यू फोर्डे का आना ज़्यादा बनता नहीं है यहाँ से। उसके अलावा अगर बात की जाए बारबाडोस रॉयल्स की टीम से, ये हो चुके हैं क्वालिफाई बड़ी आराम से, क्योंकि डिकॉक इतनी अच्छी शुरुआत जो दे रहा है टीम को, 48, 39, 115, 59 लास्ट मैच में बना दिया। उसके बाद में एलन की बात करें, एलन की तरफ से भी वो 25-30 रन देखने को मिल रहे हैं, लाइक 30, 22 और 25 के स्कोर तीन बार। अली अथनाजे को बड़ी इनिंग देखने को मिली नहीं है अथनाजे की तरफ से, बट हाँ ये खिलाड़ी ठीक है, तो आप जीएल वगैरह में अगर रिस्क लेते हो तो बिल्कुल आप ले सकते हो। स्मॉल लीग के लिए उतना I don't think important बनने वाला है। रकीम कॉर्नवॉल बॉलिंग कराता हूँ आपको बिल्कुल नजर आएगा। चार ओवर हो सकता है ना कराए, बट हाँ दो से तीन ओवर कॉर्नवॉल के बिल्कुल आ सकते हैं। लास्ट मैच में इसने फ्रॉम नो वेयर पाँच विकेट निकाल दिए थे, ठीक है। बाकी बैटिंग से अभी तक कॉर्नवॉल ने कुछ किया नहीं है, तीन बार जीरो का स्कोर जो है कॉर्नवॉल के नाम इस सीजन में पड़ चुका है। आ, उसके बाद में रोमन पावेल है, एक दो मैचेस जैसा रहता है पावेल का कि भाई बीच बीच में कभी कभार पावेल की तरफ से रन आते हैं, ज़्यादातर वरना आपको वो दस पंद्रह या दस से नीचे ही आउट होता हुआ दिख जाता है, नोट आउट रहता है, ठीक है। तो पावेल थोड़ा सा एक रिस्की ऑप्शन रहेगा क्योंकि तीन चार मैच में एक बार चलता है ये, तो उतना I don't think small league में रिस्क लेना चाहिए। बाकी मिलर का फॉर्म कुछ खास देखने को मिला नहीं है। Jason Holder batting plus bowling दोनों से पॉइंट कहीं ना कहीं दे सकता है। लास्ट मैच फ्लॉप रहा था, उसके अलावा इस मैच में पॉइंट्स थे, इसमें भी पॉइंट्स थे और उससे लास्ट मैच में भी यहाँ से जो है होल्डर के नाम पॉइंट्स देखने को मिले थे। आ, बाकी नईम यंग, अब बड़ा ही अनयूजुअल सा सिनेरियो है नईम यंग के साथ में। लास्ट सीजन ना नईम यंग खेला था दोनों बार, दो मैचेस हुए थे इन दोनों टीम के बीच में, दोनों बार खेला था। इसने विकेट तो कुछ ज़्यादा निकाले नहीं, बट बैटिंग से ये कर गया था कुछ अच्छा। बैटिंग से मतलब रन्स वगैरह जो है नईम यंग की तरफ से देखने को मिल गए थे। बाकी देखा जाए तो राइट आर्म मीडियम बॉलर, अब अगर मैं फर्स्ट क्लास क्रिकेट की बात करूँ तो विकेट भाई बहुत अच्छे निकाल रखे हैं, बट जब बात आती है लिमिटेड ओवर क्रिकेट की तो वहाँ कुछ ज़्यादा खास जो है नईम यंग ने यहाँ से किया नहीं है, तो जीएल वगैरह की टीम में जा सकते हैं। एसएल के लिए I don't think उतना कुछ अपने लिए सेफ ऑप्शन या इंपॉर्टेंट यहाँ से जो है यंग बनने वाला है। इंपॉर्टेंट जो रहेंगे वो तीक्षणा हो सकता है, जिसने अभी तक एक विकेट से तो बातचीत की नहीं है, वो दो तीन विकेट ही रहे, हालांकि या तो दो तीन विकेट रहे या विकेटलेस भी गया, दो मैचेस विकेटलेस भी था। अब इस पिच पर स्पिन है और स्पेशली अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग कराए तो I think important रहेगा यहाँ से तीक्षणा। उसके अलावा नवीन उल हक है, अगर फर्स्ट बॉलिंग हो इस टीम की तो नवीन उल हक को ले लेना, जहाँ पर फिर वो डेथ में विकेट निकाल सकता है। और उसके अलावा ओबेड मैकोय है, जिनका फॉर्म अभी तक वो थोड़ा अल्टरनेटिव टाइप चल रहा है कि एक मैच विकेट है, एक में नहीं है, फिर एक में विकेट है, फिर एक में नहीं है, वो वाला सीन जो है मैकोय का अभी तक रहा है। बाकी ठीक ठाक रिकॉर्ड है मैकोय के इवन इस ग्राउंड पर भी, तो I think ये डिसेंट ऑप्शन अपने लिए मैकोय बनेगा। मेनली इन तीन में से आप दो ले सकते हो, तीक्षणा, नवीन उल हक और मैकोय में से। तो ये रहती है बारबाडोस की तरफ से प्लेइंग लो। अब इधर से बॉलिंग कौन कौन कराएगा, इधर से देखो आपको मैकोय हो गया, नवीन उल हक हो गया, तीक्षणा हो गया, उसके बाद में नईम यंग है, जैसन होल्डर है, ये आ, क्या बोलते हैं, पांच तो आपको कराते हुए दिख जाएंगे। छठा बॉलर यहाँ से जो है वो रकीम कॉर्नवॉल रहने वाला है।
अब आगे बात करें इनके बेंच की, तो बेंच में इनके पास में अच्छे अच्छे खिलाड़ी हैं। वैसे केशव महाराज है, रिवाल्डो क्लार्क है, उसके बाद में शमारा ब्रूक्स, दुनित वेला लगे। मोस्ट प्रॉब्ली वेला लगे शायद अभी अवेलेबल है या नहीं है, इसका कंफर्मेशन इस टीम में दिया नहीं। बाकी सिली है, सीमेंट्स, थॉर्न और यहाँ से विकहम रहेंगे। अब बारबाडोस चूँकि क्वालिफाई हो चुकी है तो ये मौका दे सकते हैं कुछ एक दो खिलाड़ी जो बनते हैं, जैसे कि इनके स्पेशली जो थोड़ा बोलते हैं ना कि एमर्जिंग टाइप प्लेयर है, उसमें थोरने आते हैं, विकेम है, इनको मे भी मौका इस मैच में मिल सकता है। डिसेंट प्लेयर है, जेल वगैरह में लेके चल सकते हो, एसएल के लिए उतने बेहतर ऑप्शन ये बनेंगे नहीं। और उसके अलावा अगर बात की जाए यहाँ से वेन्यू की, तेरह मैचेस हो चुके हैं और सेंट लूसिया का जो इस ग्राउंड पर रिकॉर्ड है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अच्छा नहीं, बिल्कुल एकदम बिलो एवरेज से भी बिलो एवरेज है, क्योंकि मात्र अब तक ही भाई तेरह में से दो ही मैच इस ग्राउंड पर जीत पाए और दस मैचेस ये इस ग्राउंड पर हारे हैं। और अगर बात की जाए बारबाडोस की, उन्होंने दस में से चार जीते, छः हारे हैं, तो रिकॉर्ड तो बहुत अच्छा उनका भी नहीं है, बट एटलीस्ट इनसे थोड़ा सा बेटर है। बात करें इस ग्राउंड पर रनों की, तो वहाँ पर भी ज़्यादा अच्छे खिलाड़ियों का जो रिकॉर्ड है वो देखने को मिलता नहीं है। पावेल ने पंद्रह मैच में तीन सौ सत्रह बनाए हैं, रकीम कॉर्नवॉल ने नौ मैच में वन नाइन्टी नाइन बना रखे हैं इस ग्राउंड पर। एवरेज एवरेज रहता है यहाँ से बाईस का। उसके अलावा जॉनसन चार्ल्स है, सोलह मैच में मात्र और मात्र वन एटी थ्री रन है, ग्यारह के एवरेज के साथ में। जैसन होल्डर ग्यारह मैच में एक सौ उनचास, फाफ डु प्लेसिस देखो तीन मैच खेले हैं, रन बनाए हैं एक सौ पैंतालीस में एक इनिंग एक सौ तीन रन की भी थी, सेंचुरी भी बना चुका है इस ग्राउंड पर। राजपाक्षा ने तीन मैच में एक सौ बाईस रन इस ग्राउंड पर बनाए हुए हैं, एक इनिंग एटी सिक्स की थी। और रोस्टन चेज है पाँच मैच में एक सौ पाँच रनों के साथ में, ठीक है। तो ये है भाई अभी के लिए जो अपने वेन्यू लीडर्स हैं। बैटिंग सेक्शन से मेनली दो तीन प्लेयर्स का रिकॉर्ड अच्छा है, फाफ डु प्लेसिस का हो गया, राजपाक्षा का हो गया। खराब के मामले में जॉनसन चार्ल्स सबसे टॉप पे। आ, उसके अलावा यहाँ से विकेट्स की बात करें तो अल्जारी जोसेफ बारह इनिंग और पंद्रह विकेट है जोसेफ के नाम। वहीं पर होल्डर दस इनिंग में फोर्टीन विकेट्स के साथ में। डेविड वीस ने इस ग्राउंड पर कमाल ही किया हुआ है बॉलिंग से, तो हो सकता है अगर कराएगा तो एकदम बढ़िया माहौल जो है जम सकता है वीस की बॉलिंग से। और मैकोय आठ मैच में नौ विकेट के साथ में, मैथ्यू फोर्डे पाँच मैच में सात, कैरी पियरे थोड़ा महंगा साबित हुआ है इस ग्राउंड पर, ट्वेंटी नाइन का जो है वो एवरेज है, छः मैच में पाँच विकेट। कॉर्नवॉल की बात करें सात मैच में पाँच विकेट हमें कॉर्नवॉल के नाम देखने को मिल जाते हैं। तो ये है फिलहाल के लिए जो अपने वेन्यू लीडर्स रहते हैं। अब वेन्यू लीडर्स के हिसाब से जो आप टीम में प्लेयर्स पिक करोगे तो उसमें डेविड वीस हो गया, होल्डर हो गया, ठीक है, ओबेड मैकोय हो गया, ये डेफिनेटली इंपॉर्टेंट पिक उसमें रहेंगे। बाकी अगर हम बात करें हेड टू हेड में तो यहाँ पर भी बारबाडोस ही आगे निकल कर आती है। मतलब बाईस मैचेस हो चुके हैं, तेरह दफ़ा बारबाडोस जीती है, नौ दफ़ा सेंट लूसिया जीती है, बट एक रिकॉर्ड है जो सेंट लूसिया के फेवर में जाता है वो, और वो क्या है, पिछले तीन मैच का। पिछले तीन मैचेस में एक्चुअली, और उसमें भी जो पिछला सीजन रहा था ना दो हज़ार तेईस वाला, उसमें दोनों मैचेस ही यहाँ से सेंट लूसिया ने जीते थे और दोनों बार बारबाडोस को उन्होंने बहुत बुरे तरीके से हराया था। अठारह अगस्त को मैच हुआ था, सेंट लूसिया ने दो सौ एक बनाए, बारबाडोस ने बनाए एक सौ सैंतालीस, चार्ल्स के तीस थे, डुप्लेसिस के छियालीस, रोस्टन चेज चौदह, तीन विकेट थे फोर्डे के, एक wicket Joseph, Khary Pierre, Roston Chase, Descartes सभी का था। और यहाँ से नईम यंग ने अड़तालीस बनाए थे और चार विकेट लिए थे किसने, जेसन होल्डर ने। वहीं पर दो हज़ार में मैच हुआ था वैसे इनका। सेंट लूसिया 169, बारबाडोस ने बनाए 175। 2022 में आखिरी बार बारबाडोस जीती थी सेंट लूसिया के सामने। चार्ल्स के उनतीस थे, डेविड वीस के अट्ठाईस, तीन विकेट, जोसेफ एक विकेट, रोस्टन चेज, मिलर के उनतीस, एक मैकोय, एक होल्डर का। ऐसा जो उसमें से कोई भी कॉमन प्लेयर निकल कर आता नहीं है। अब यहाँ से देखो अगर बात की जाए तो सेंट लूसिया ने बनाए 195, बारबाडोस ने बनाए मात्र 105 रन, 78 यहाँ से चार्ल्स, एक विकेट फोर्डे, खेर पियरे, जोसेफ ने तीन निकाले थे, रकीम कॉर्नवॉल के अट्ठारह, होल्डर के अट्ठारह, दो विकेट होल्डर और एक विकेट मैकोय का। ओवरऑल अगर देखा जाए ना तो होल्डर यहाँ से काफ़ी बेहतर करता हुआ दिख जाता है। चार विकेट यहाँ से, दो विकेट और साथ में अट्ठारह रन, और अगर यहाँ पर भी बात करें तो एक विकेट होल्डर का यहाँ भी रहा है। तो ओवरऑल वैसे तो होल्डर काफ़ी कॉमन प्लेयर यहाँ से जो वो निकल कर आता है, वो भी अच्छे खासे परफॉर्मेंस के साथ में। बाकी उसके अलावा अगर हम बात करें तो चार्ल्स भी एक अच्छा यहाँ से है, जहाँ पर उनतीस, तीस और अठहत्तर की पारी चार्ल्स ने जो है वो हेड टू हेड में खेली हुई है। वेन्यू पर तो इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, बट हेड टू हेड के लिहाज से देखा जाए तो आप ग्रैंड लीग में सी वी सी ज़रूर ट्राई कर सकते हो। बाकी player battle Rahkeem Cornwall against Joseph दो बार आउट हो चुके हैं, वो भी ग्यारह बॉल में मात्र दो रन बनाकर। डेविड मिलर को नूर अहमद ने दो बार आउट किया हुआ है, पंद्रह बॉल में सिर्फ और सिर्फ पाँच रन बनाए हैं डेविड मिलर ने। Shamarh Brooks against Roston Chase, Powell against Khary Pierre दो बार आउट हो चुका है। वहीं पर अगर हम बात करें फाफ डु प्लेसिस की तो अगेंस्ट नवीन उल हक फाफ डु प्लेसिस तीन बार आउट हुए और जैसन होल्डर ने भी दो बार आउट किया है। बाकी यहाँ से सेड्रिक डिस्कार्टे है जिनको जैसन होल्डर ने दो बार आउट किया हुआ है। जॉनसन चार्ल्स अगेंस्ट होल्डर दो बार आउट हो चुका है और यहाँ से भानुका राजपक्षे है जो कि तीक्षणा के अगेंस्ट में दो बार आउट हो चुका है। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें अपने भाई आज के लिए जो टीम यहाँ से रहती है, जॉनसन चार्ल्स है, क्विंटन डिकॉक है, फाफ डु प्लेसिस है, वहीं पर वीस, होल्डर, कॉर्नवॉल और रोस्टन चेज। बॉलर सेक्शन में Alzarri Joseph, McCoy, Naveen ul Haq and then यहाँ से नूर अहमद। कैप्टन किया मैंने डिकॉक क्योंकि बेहतर अभी के लिए फॉर्म में चल रहा है, और उसके अलावा वाइस कैप्टन मैंने यहाँ से किया डू प्लेसिस को, थोड़ा सा रिस्क लेके वाइस कैप्टन के लिए। वैसे आपके पास में एक बहुत ही ज़्यादा डिफरेंशियल ऑप्शन होल्डर भी यहाँ से जो है हो सकता है। फॉर्म ठीक है, इवन हेड टू हेड में बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, और साथ ही साथ एक वाइस कैप्टन ऑप्शन चार्ल्स भी हो सकता है जिसने अभी तक पिछले तीनों हेड टू हेड में अच्छा किया हुआ है। ठीक है, तो ये जाती है टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से वो भी कर लो। एंड गिव अवे का सवाल आपके लिए कुछ ऐसा आज आपको बताना है कि डू प्लेसिस कितने जो है वो पॉइंट्स दे सकता है, फैंटेसी पॉइंट्स कितने दे सकता है, कमेंट सेक्शन में बता देना। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, और एक और चीज़ मत भूलना वो है Telegram Channel को ज्वाइन करना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो जल्दी जाके ज्वाइन कर लेना। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही सारे जल्द।